Well तो happy Independence Day to everyone. आज काफ़ी ज़्यादा शुभ दिन है, तो ऑफ कोर्स सभी लोग इस शुभ दिन को काफ़ी बढ़िया तरीके से मनाना। And again happy Independence Day to everyone everyone. Okay, तो चलते हैं फ्रेंड अपने टॉपिक पे आते हैं। So well hey guys, welcome to the my channel Manish Pankaj. तो वेल इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि Roman Reigns अपनी टाइटल को पक्का लूज करने वाले हैं क्लैश एट the castle में। इसको लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट हमें यहाँ पर देखने को मिली है, तो इस थिंग के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड WWE ने एक ऐसे पेपर व्यू को परमानेंटली नहीं तो टेम्पररी यहाँ पर रिमूव कर दिया गया है WWE की तरफ से, तो इस थिंग के ऊपर भी डिटेल में डिस्कस करेंगे कि वो कौन सा पेपर व्यू है। एंड कल के मंडे नाइट रॉ के लिए काफी बड़ा स्पेशल सेगमेंट हमें देखने को मिलेगा, तो उस थिंग के ऊपर भी बात करेंगे। एंड ऑल्सो ड्रू मैकिंटायर के रेसलमेनिया थर्टी नाइन के क्या प्लान्स होने वाले हैं, एंड वॉर गेम्स को लेकर भी टीज देखने को मिला है, एंड रोंडा राउजी की तरफ से काफी ज्यादा अमेजिंग शॉट्स देखने को मिले। तो इन सारी थिंग्स के ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं, तो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं। So first of all first update की बात कर ले तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है राउडी रोंडा राउजी की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि राउडी रोंडा राउजी इंस्टाग्राम पे काफी इंटरेस्टिंग पोस्ट डालते हुए दिखाई देती हैं, जिस पोस्ट के अंदर हमें कैप्शन ये देखने को मिलता है कि जो भी बजट कट्स के अंदर जितने भी सुपरस्टार रिलीज हुए थे उन सभी सुपरस्टार्स को वापस लाओ, क्योंकि मुझे और भी सुपरस्टार को किक करना यानी कि मारना है। तो जो रोंडा राउजी बैग के अंदर पैसे लेकर आई थी जो कि WWE के अंदर छोड़ के गई थी, तो उसी को लेकर यहाँ पर कहते हुए दिखाई देती है कि उन पैसों को दिमाग से यूज करो और उन सभी सुपरस्टार्स को जो बजट कट में रिलीज हुए थे उनको लेके आओ, वापस लाओ, क्योंकि मुझे और भी सुपरस्टार को मारना है। तो ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है रोंडा राउजी की तरफ से, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कैप्शन देखने को मिलता है। तो भाई साहब रोंडा राउजी एक अलग ही लेवल पे जाते हुए दिखाई दे रही हैं। सो अगले अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एरिक यंग की तरफ से। तो एरिक यंग को आप सभी लोग जानते ही रहोगे। तो एरिक यंग जो कि हमें एन एक्स टी के अंदर देखने को मिलते थे, मेन रोस्टर में भी थोड़ा बहुत छोटा मोटा रन देखने को मिला था, उसके बाद रिलीज हो गए थे। तो एरिक यंग यहाँ पर कहते हुए दिखाई देते हैं कि ट्रिपल एच के अंडर अगर वो वापस आते हैं WWE के अंदर तो उनके अंदर होप है कि वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रन दे सकते हैं एंड ट्रिपल एच के अंदर में वो काफ़ी बढ़िया काम कर सकते हैं। तो ये कुछ यहाँ पर एरिक यंग हमें यहाँ पर कहते हुए दिखाई देते हैं, यानी कि वो भी अपनी इच्छा जताते हुए दिखाई देते हैं कि ट्रिपल एच के अंडर वो एक बार फिर से WWE के अंदर रिटर्न करना चाहेंगे। तो ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है एरिक यंग की तरफ से। सो अगले अपडेट की तरफ बढ़ते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है मैट रिडल एंड इसके बाद तो उनके साथ में टीम अप करना चाहते हैं जो कि आर वी डी यानी कि रॉब वैन डैम। तो रॉब वैन डैम जो कि रिसेंट के इंटरव्यू में कहते हुए दिखाई देते हैं कि वो मैट रिडल के साथ में WWE के अंदर आकर एक बार टीम अप करना चाहते हैं, यानी कि दो चैन स्मोकर हमें एक साथ देखने को मिलेंगे। भाई दोनों अलग ही लेवल के सुपरस्टार हैं, जैसा हमें आर वी डी देखने को मिलते थे पहले के टाइम पे, वैसे हमें फिलहाल तो अभी भी आर वी डी वैसे ही हैं, तो अभी हमें यहाँ पर मैट रिडल भी वैसे ही देखने को मिलते हैं। तो भाई दोनों सुपरस्टार खतरनाक, भाई मजा ही आ जाएगा फिर तो। देखते हैं वैसे कभी फ्यूचर में हमें ऐसा देखने को मिलेगा या फिर नहीं देखने को मिलेगा, सो देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। सो अगले अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि डकोटा काय की तरफ से। तो डकोटा काय अपने Instagram स्टोरी में काफ़ी बड़े मैच को यहाँ पर टीज करते हुए दिखाई देती है। सो डकोटा काय जो कि अपने Instagram स्टोरी पे डालते हुए दिखाई देती है अपने मैच कार्ड के पोस्टर को लेकर, एंड जहाँ पर उनका ये कहना था कि I smell war and I am game, यानी कि उनको वॉर फील हो रहा है और वो गेम है। तो ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है, वॉर और गेम, वॉर गेम्स। जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं वॉर गेम्स हमें पेपर भी देखने को मिलता है एन एक्स टी के अंदर। अब वो हमें मेन रोस्टर के अंदर आने के रूमर्स देखने को मिल रहे हैं, अपडेट देखने को मिल रहा है। तो ऐसे में यहाँ पर डकोटा काय की तरफ से इतना बड़ा टीज देखना, ये काफ़ी बड़ा हिंट करते हुए दिखाई दे रहा है कि हमें एन एक्स टी से जो वॉर गेम्स का कंसेप्ट था वो हमें मेन रोस्टर के अंदर आते हुए दिखाई देगा, जिसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा सर्वाइवल सीरीज के अंदर है। तो भाई अगर ऐसा कुछ देखने को मिलता है ना भाई, वन ऑफ the best और ग्रेटेस्ट थिंग हमें यहाँ पर देखने को मिलेगा। मैं इसके लिए काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। Let's see वैसे क्या होता है। सो, अगले अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है बॉबी लैशली की तरफ से। तो बॉबी लैशली जो कि रिसेंट के इंटरव्यू में सीन रॉस के साथ में जो देखने को मिलता है, तो वहां पर बॉबी लैशली कहते हुए दिखाई देते हैं कि बॉबी लैशली पार्टिसिपेट करना चाहते थे यू एफ सी के अंदर। तो इसको लेकर यहाँ पर विंस मैकमैहन से परमिशन लेते हुए दिखाई देते हैं, जहां पर विंस मैकमैहन का हंसते हुए जवाब आता है जिसका मतलब कि नहीं था। तो यहाँ पर विंस मैकमैहन जो कि ब्लॉक कर देते हैं और कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से जो कि बॉबी लैशली किसी और प्रमोशन के अंदर पार्टिसिपेट जो कि नहीं कर सकते। तो इसी को लेकर यहाँ पर विंस मैकमैहन जो कि पॉलिसी को लेकर समझाते हुए दिखाई देते हैं, यानी कि बॉबी लैशली को वो ब्लॉक करते हुए दिखाई देते हैं कि भाई तुम यू एफ सी में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते क्योंकि तुम डब्ल्यू डब्ल्यू ई के साथ में कॉन्ट्रैक्ट में हो। तो ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ऑफकोर्स भाई ये भी अमेजिंग स्टोरी यहाँ पर रिवील करते हुए दिखाई देते हैं कि विंस मैकमैहन का रिएक्शन हंसते हुए आता है, भाई तू बंदा नहीं जा सकता यार कहीं पे भी। ओके सो अगले अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है ड्रू मैकेंटायर की तरफ से। तो ड्रू मैकेंटायर के लिए रेसलमेनिया थर्टी नाइन के अंदर हमें कौन सा अपोनेंट देखने को मिलेगा, इसको लेकर काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग ऑड्स देखने को मिला है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि ड्रू मैकेंटायर के ऑड्स को लेकर मतलब उनके लिए कौन सा अपोनेंट देखने को मिलेगा रेसलमेनिया थर्टी नाइन में, नंबर वन पे हमें यहाँ पर गंथर देखने को मिल रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। यस, नंबर वन पे हमें यहाँ पर गंथर देखने को मिल रहे हैं एंड नंबर सेकंड पे जॉन सीना है। तो गंथर वर्सेस ड्रू मैकिंटायर, इसके चांसेस काफी ज्यादा है रेसलमेनिया थर्टी नाइन के लिए। एंड I think हो सकता है कि ड्रू मैकिंटायर अगर उस टाइम पे चैंपियन रहते हैं तो Gunther versus Drew McIntyre for the W W E championship हमें ये मैच देखने को मिलेगा एट रेसलमेनिया थर्टी नाइन। तो ऑफकोर्स भाई अगर ऐसा कुछ होता है तो ये देखना काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा।
अदरवाइज हमें Drew McIntyre versus John Cena ये भी एक काफ़ी बेस्ट मैच देखने को मिल सकता है अगर WWE यहाँ पर प्लान करते हुए दिखाई दे गई तो। देखते हुए वैसे यहाँ पर WWE क्या करते हुए दिखाई देती है। ओके सो अगले अपडेट की तरफ चलते हैं। तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है एक बहुत ही बड़े पेपर व्यू को लेकर, जो कि WWE अब शायद से हमें परमानेंटली नहीं लेकिन टेम्पररी उसको बैन करते हुए दिखाई देने वाली है। रिमूव कर चुकी है उस पेपर व्यू को, और ये पेपर व्यू कोई और नहीं, ये pay per view T L C है। तो दिसंबर के अंदर इस बार भी हमें कोई भी पी एल ई नहीं देखने को मिलेगा, यानी कि प्रीमियम लाइव इवेंट या फिर पेपर व्यू हमें कोई भी नहीं देखने को मिलेगा दिसंबर के अंदर। हमें सिर्फ एन एक्स टी का पेपर व्यू देखने को मिलेगा, लेकिन हमें मेन रोस्टर के अंदर का कोई भी पेपर व्यू नहीं देखने को मिलेगा दिसंबर के अंदर। डायरेक्टली हमें डे वन देखने को मिलेगा, उसके पहले सर्वाइवर सीरीज देखने को मिलेगा। तो ऐसे में जो हमें पी एल ई देखने को मिलता था, T L C P L E देखने को मिलता था उस टाइम पे दिसंबर में, अब इस पेपर व्यू को जो कि टेम्परेरी रिमूव कर दिया गया है WWE की तरफ से कि अब हमें ये पेपर व्यू इतनी जल्दी नहीं देखने को मिलने वाला है। I think हो सकता है WWE अगर फ्यूचर में प्लान करे तो हमें टी एल सी देखने को मिल जाए, बट करंट सिचुएशन की बात करें तो हमें पिछले साल भी नहीं देखने को मिला था दिसंबर में कोई पेपर व्यू या फिर पी एल ई, एंड इस साल भी हमें कोई पी एल ई नहीं देखने को मिलेगा दिसंबर के अंदर। तो यहाँ पर जो T L C pay per view हमें देखने को मिलता था उसको यहाँ पर जो कि टेम्पररी रिमूव करते हुए दिखाई दी है WWE. सो इसके ऊपर आपका क्या रिएक्शन है, क्या ओपिनियन है, वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। टी एल सी आपको पसंद था या फिर नहीं पसंद था? वैसे तो मुझे तो पसंद था। वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है tribal chief head of the table Roman Reigns की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि जीरो न्यूज की तरफ से हमें यहाँ पर रिपोर्ट देखने को मिली है कि कोई भी ऐसे चांसेस नहीं है कि जो Roman Reigns हैं वो अपनी दोनों टाइटल्स के साथ में क्लैश एट the castle को छोड़ते हुए दिखाई दे जाए, यानी कि क्लैश एट the castle को लीव करते हुए दिखाई देंगे दोनों टाइटल्स के साथ में। एक ना एक टाइटल्स हमें यहाँ पर जो कि लूज करते हुए दिखाई देंगे क्लैश एट the castle में, जो कि कंफर्म है। तो ये कुछ हमें यहाँ पर रिपोर्ट्स देखने को मिलता है जीरो न्यूज की तरफ से। एंड WWE के पास जो कि थ्री ऑप्शन है इस टाइटल को ऑफ करने के लिए, कौन सा भी एक टाइटल जो कि हमें WWE यहाँ पर लेते हुए दिखाई दे सकती है Roman Reigns से, जिसमें सबसे ज़्यादा चांसेस जो कि WWE चैंपियनशिप के है। यूनिवर्सल चैंपियनशिप तो हमें स्मैकडाउन के अंदर ही देखने को मिलेगा, इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो ऐसे में WWE चैंपियनशिप हमें जो कि उनसे Roman Reigns से हटते हुए दिखाई दे सकती है। और तो यहाँ पर टाइटल रेन भी काफ़ी बढ़िया हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है यूनिवर्सल टाइटल का। तो उसके लिए WWE के डिफरेंट प्लान है, लेकिन यहाँ पर जो हमें टाइटल हटते हुए दिखाई देगी Roman Reigns से, Roman Reigns लूज करते हुए दिखाई देंगे, वो टाइटल WWE चैंपियनशिप होने वाली है। इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन है, एक कैश इन के ऑप्शन है, एक डायरेक्टली टाइटल लॉस के हैं, एक ट्रिपल थ्रेट के ऑप्शन है। तो WWE के पास यहाँ पर तीन ऑप्शन है जिसमें वो एक यूज करते हुए दिखाई दे सकती है और Roman Reigns से किसी भी हाल में यहाँ पर टाइटल लेते हुए दिखाई देगी। That means कि हमें Roman Reigns अपनी टाइटल को पक्का लॉस करने वाले हैं, वो भी क्लैश एट the castle में। तो ये कुछ हमें यहाँ पर रिपोर्ट्स देखने को मिल रही है। तो देखते हैं भाई वैसे हमें और भी क्या क्या थिंग्स देखने को मिलता है Roman Reigns को लेकर, Roman Reigns के क्लैश एट the castle के मैच को लेकर। सो आप लोगों का क्या ओपिनियन है इन सारी थिंग्स के ऊपर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना।
वेल, वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। And also Instagram and Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाके जरूर फॉलो भी कर लेना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं, तो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके, तो फिर मिलते हैं वैसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। कहने से पहले happy Independence Day again everyone. So thank you and bye bye everyone.
समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।